जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार MATHS GURU MANISH में। दोस्तों मैं हूं एमके एक्सपर्ट और आपका एग्जाम यदि 2023 में है और 1 फरवरी से आपका एग्जाम शुरू हो रहा है, ठीक है, जैसा कि आप सभी को मालूम है, तो आपको एक अंतिम निर्देश देना चाह रहे हैं और ये निर्देश आप सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आप इसको फॉलो नहीं करते हैं तो board_exam में आपका रिजल्ट रुक सकता है, ठीक है, ये बात आपको जो है जान लेना है। अब इस video को पूरा अंत तक देखना है और जो निर्देश दिया जा रहा है इसको आपको फॉलो करना है board_exam में, ठीक है ना। अपने मन से कुछ भी एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है, अन्यथा आप exam से भी वंचित हो सकते हैं, ठीक है ना, और आपका रिजल्ट भी रुक सकता है। अब आइए कुछ निर्देश हम आपको दे देते हैं कि <clears throat> जब आप एग्जाम हॉल में जाएं या उससे पहले की पूरी बात हम आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए कि 1 फरवरी को आपका exam है, 9 बजे आपको सेंटर पर जाना है, ठीक है ना। तो जहां भी आपका सेंटर है, यदि व्यवस्था हो पाए तो आप सभी वहां पर जो है डेरा ले ले उस सेंटर के आसपास, ठीक है ना, व्यवस्था कर ले डेरा का तो ज़्यादा बेहतर है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि मोटरसाइकिल से जाने का प्लान बनाते हैं कि हम मोटरसाइकिल से ही डेली जाएंगे, जो आपके लिए खतरा है, ठीक है ना, वो आपके लिए अच्छा नहीं है। मौसम ठंडा का चल रहा है एक तो, और दूसरा आप रिस्क ना लें, रास्ते में कुछ भी अनहोनी ना हो, ठीक है। इलेक्ट मतलब ये गाड़ी ही है, मशीन है, कहीं भी कुछ बिगड़ सकता है उसका, तो इसके वजह से आपका जो है exam छूट सकता है, ठीक है। आपकी तैयारी कितनी भी बेहतर क्यों ना है, ठीक ना, लेकिन यदि आप इस तरीके का रिस्क लेते हैं तो कुछ भी आ, मतलब अनहोनी ना हो, इससे पहले हम आपको जो है ये निर्देशित कर रहे हैं, क्योंकि बच्चा तो बच्चा है, उसे जानकारी क्या, उसे तो बस आ, मतलब मौज चाहिए, ठीक है ना। इसलिए आपको ध्यान में रखने की जरूरत है कि आसपास कहीं डेरा ले ले जहां पर आपको अच्छा से व्यवस्था रखना है, और डेरा में जो है 5-7 लोग से ज़्यादा ना रहें, ठीक है, और वैसे दोस्त को रखें जो पढ़ने वाला हो, ठीक है ना, बेहतर हो। ऐसा नहीं कि वो वहाँ जाकर मतलब आपको भी डिस्टर्ब करे और फिर जब आपको डिस्टर्ब करेगा तो आपका पूरा exam खराब हो सकता है, ठीक है। और इसके बाद क्या करना है आपको ध्यान से सुन लीजिएगा। आप अपने एडमिट कार्ड वगैरह को अच्छा से चेक कर लीजिए अभी, ठीक ना, उसमें नाम वगैरह यदि कोई करेक्शन वगैरह वाला है तो अब तो हमें लगता है कि अब आपका exam कल परसों से है, तो यदि ऐसा कुछ है आपको लग रहा है तो आप एक बार अपने कॉलेज में ज़रूर मिल लेंगे इसके लिए। चलिए अभी एग्जाम सेंटर की बात कर लेते हैं थोड़ा सा हम, ठीक है। पूरा का पूरा निर्देश देने वाले हैं, टोटल जानकारी, आपको कुछ भी नहीं छूटेगा, आराम से आपको देख लेना video. Exam से पहले ये जानकारी आपको होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना, और इस दिशा निर्देश का पालन करना है आपको। एग्जाम हॉल में भी बहुत सारी चीज़ें होती है जिसको हम बताने वाले हैं अभी। तो आपको क्या करना है कि जैसे मान लीजिए कि आपका 10 बजे से exam है या 9:30 बजे से exam है, ठीक है, आपको एग्जाम सेंटर पर जो है exam से आधे घंटे पहले पहुंचना है, ठीक है। जब आप आधे घंटे पहले पहुंचेंगे, रिलैक्स होंगे थोड़ा सा, वहाँ के माहौल को समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और वहाँ पर हमेशा जो है आप देखें कि exam से पहले एक अफवाह उठती है कि व्हाट्सएप पर आ गया क्वेश्चन का आंसर, ऑब्जेक्टिव का आंसर आ गया, ठीक है। इन अफवाहों से आपको हमेशा बचने की जरूरत है, समझ में आ रहा है। इन अफवाहों के चक्कर में नहीं पड़ना है आपको, कहीं ऐसे जगह पर बैठना है जहां पर आपको कोई ज़्यादा डिस्टर्ब ना करे, ठीक है। और उस समय आपको बैठकर पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आपको एग्जाम में जाने से दो घंटे पहले, तीन घंटे पहले पढ़ाई बंद कर देनी है, कुछ नहीं पढ़ना है, कुछ नया चीज़ नहीं देखना है। ऐसा नहीं कि अब एग्जाम देने जा रहे हैं तो एक गेस पेपर हाथ में लिए हुए हैं, आप क्वेश्चन देख रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है ना। ये कतई नहीं करना है, आपको रिलैक्स रखना है थोड़ा सा। exam से पहले यदि आप पूजा पाठ में विश्वास रखते हैं तो आपको थोड़ा सा वगैरह वो भी कर लेना है, ठीक है। इससे हम ये नहीं कह रहे कि बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा आपका, लेकिन हाँ, एक एकाग्र एकाग्रचित जो मन होता है, ठीक है, वो थोड़ा सा कंसंट्रेशन बढ़ जाता है इससे, तो आप ऐसा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। स्नान जरूर करना है आपको एग्जाम देने जाने से, जब आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो स्नान करके ही जाएं, ऐसा नहीं कि उठे शौच वगैरह भी नहीं गए चल दिए, नहीं, ऐसा नहीं कुछ करना है। पूरा अच्छा से रिलैक्स होना है, फ्रेश होना है, ठीक है, और उसके बाद आपको एग्जाम सेंटर पर जाना है, <clears throat> ठीक है। और वहाँ पर ज़्यादा पानी का भी प्रयोग नहीं करना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बॉटल में पानी लेके जाते हैं, ठीक है, पढ़ रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, पानी पी रहे हैं, घुट घुट एग्जाम दे रहे हैं, घुट घुट पानी पी रहे हैं, पता चलेगा कि लग गया, आप आप जाइए उसी में परेशान रहिए आप, तो आपका उसमें जो है टाइम खराब हो जाएगा। जब आपको कॉपी वगैरह मिलेगा, ठीक है ना, तो वहाँ पर आपको देख लेना है अच्छा से, अपना रोल नंबर, रोल कोड वगैरह मिला लेना है, ठीक है। आपका सीरियल नंबर जो है, जो कॉपी का सीरियल नंबर है, वही सीरियल नंबर आपके ओ एम आर का होना चाहिए। ये सब आपको देख लेना है अच्छा से, अपना रोल नंबर, अपना रोल कोड वगैरह बेहतरीन तरीके से मिला लेना है। कुछ भी आपका नहीं छूटना चाहिए, ठीक है। यदि कुछ भी छूटता है तो आपकी तैयारी कितनी भी बेहतर क्यों ना है, आप कितना भी अच्छा तैयारी करके क्यों नहीं गए हैं, यदि इन सब में से कुछ भी आपका गलत हो जाता है, ठीक है ना, कुछ भी आपका छूट जाता है, आप नेट, आप यदि कुछ भी छोड़ देते हैं तो आपका रिजल्ट रुक सकता है, आपका रिजल्ट फंस सकता है, ठीक है ना, तो आपकी सारी तैयारी बेकार हो जाएगी उस समय। इसलिए इस पर पूरा ध्यान देना है। जो अटेंडेंस आता है बनाने वाला, ठीक है ना, जो अटेंडेंस आता है आपको याद करके अटेंडेंस बनाना है, समझ लीजिए ठीक से। हर रोज यार याद करके आपको अटेंडेंस बनाना है, जो उसमें आप कॉपी का सीरीज नंबर, सीरियल नंबर लिखेंगे, कॉपी नंबर लिखेंगे, वो आपको एक एक अक्षर को मिलाकर लिखना है, कुछ भी गलत नहीं लिखना है, ठीक है। इससे आपके रिजल्ट, आपका रिजल्ट रुक सकता है, समझ लीजिएगा, ठीक है। हाँ, और बड़ी बात क्या है कि जब आप एग्जाम देने जाते हैं तो उस समय जो है खान पान में आप थोड़ा सा ये करते हैं कि चलो एग्जाम देने आया है तो ये बनाओ, वो बनाओ, ऐसे बनाओ, इसका प्रयोग बिल्कुल नहीं करना आपको, समझ में आ रहा है। जैसे कुछ ऐसी चीज ना खा ले जो आपको जो है आपके तबीयत को खराब कर दे, कुछ ऐसी लापरवाही ना कर ले जो आपके स्वास्थ्य को खराब कर दे, तो फिर आपकी एक साल की मेहनत बेकार हो जाएगी, ठीक है। इसलिए एग्जाम तक आपको एकदम संयम में रहना है, संयम में खाना है, ठीक है ना, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करना है, इधर उधर ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है, ज़्यादा दौड़ भाग नहीं करना है, ज़्यादा खेल कूद भी नहीं करना है।
ठीक है, कुछ भी आपको रिस्क लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हमेशा जो है आपको खाना में एकदम सादा खाना का प्रयोग करना है, ठीक है, जो नॉर्मल हो, जो सुपाच्य खाना हो। ऐसा नहीं कि आप खा लिए पूरी, पूरा एकदम तर के पता चला कि वहां जाके गैस बना, ओ यही मार रहे हैं, आपका माथा अलगे काम कर रहा है, ठीक है, हो सकता है पेट खराब हो गया तो अब लोटा लेके दौड़ने वाला कहानी हो गया, तो आप परीक्षा का दीजिएगा, ठीक ना। इसलिए इन सब चीज़ों को ध्यान में रखने की जरूरत है। ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आप इग्नोर करते हैं, लेकिन यही चीज़ जब एग्जाम में हो जाता है आपके साथ तो आप कहते हैं कि मेरा ऐसा हो गया जिसके वजह से एग्जाम खराब हो गया। पगला पहली बात सोचना है ना, ठीक है। अब इसको इग्नोर नहीं करेंगे, ये बहुत जरूरी चीज़ हम आपको बता रहे हैं जिसको आप हमेशा इग्नोर करते हैं, और आपकी बेहतर तैयारी होने के बावजूद भी यदि आप इन गलतियों को कर लेते हैं तो आपका एग्जाम खराब चला जाता है, ठीक है, आपका रिजल्ट बेकार हो जाता है, आपकी जो परीक्षा है वो खराब हो जाती है, तब आप अपने आप को कोसते हैं। इसलिए पहले ही इन जानकारी को रखिए, ठीक ना। और एग्जाम में पूरे एग्जाम तक आपको जो है एकदम अपने आप को कंट्रोल में रखना है, ठीक है, हाँ कंट्रोल में रखना है। एग्जाम के रात में पढ़ना है, ज़्यादा देर तक नहीं पढ़ना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप 9 से 10 बजे तक पढ़िए। रात में 6 से 7 घंटे की अच्छी नींद लीजिए, ठीक है, पूरा एकदम बेहतरीन वाला अच्छा नींद लीजिए। और फिर सुबह उठकर जो है, ठीक है, सुबह उठकर यदि 10 बजे से exam है तो आप एक आध घंटा पढ़ सकते हैं, एक आध घंटा, ठीक है ना, हाँ एक आध घंटा 5 से 6 तक, 6 तक आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा 7 तक पढ़ सकते हैं, उससे आगे आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, नहीं, ठीक है। फिर हल्का खाना खाकर एग्जाम सेंटर पर जाइए, आराम से एग्जाम दीजिए और कोई भी सवाल छूटना नहीं चाहिए। और एग्जाम में आपको ओवर स्मार्ट भी बनने की जरूरत नहीं है। जैसे एक सवाल को आप एक ही तरीके से बनाएंगे, ठीक ना, ऐसा नहीं कि एक तरीके से बना दिया फिर एक दूसरा तरीका भी आपको आता है उसका भी प्रयोग करने लगे एग्जाम में, नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है, ठीक है ना। हर इंस्ट्रक्शन का फॉलो करना है जो भी आपको बताया गया है, ठीक है, जितना उसमें कहा गया है उतना ही आपको फॉलो करना है। कोशिश करना है ज़्यादातर कि आप अपने शब्दों में सवाल का जवाब दे, आपको बेहतर मार्क्स मिलेगा, ठीक है। आपके हैंडराइटिंग साफ होनी चाहिए हमेशा, जो है वो चौथाई जिसको आप कहते हैं उसको छोड़कर और उसके बगल से लिखेंगे। दूसरी चीज की हमेशा पहला पेज को छोड़ देना है आपको, ठीक है ना, जिसमें रोल नंबर रोल कोड वगैरह लिखा हुआ होता है वो पेज पूरा छोड़ देना है, ऊपर भी और उसके पीछे भी छोड़ देना है। अगले पेज से आपको लिखने की जरूरत है, उस पेज में आपको कुछ नहीं लिखना है, यानी एक पेज पूरा का पूरा छोड़कर दूसरे पेज में लिखने की जरूरत है। बहुत सारे बच्चे का ये कमेंट आ रहा था कि सर डबल पेन का यूज कर सकते हैं, ब्लू और ब्लैक का कोई दिक्कत नहीं है, आप कर सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन रेड पेन का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, ग्रीन पेन का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, आ, आप अदरवाइज दूसरे कलर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन ब्लू और ब्लैक का प्रयोग कर सकते हैं। <clears throat> क्वेश्चन आपको लिखना है, ठीक है ना। बोर्ड एग्जाम में बहुत सारे बच्चे ये करते हैं कि सीधे क्वेश्चन नंबर लिखकर उसका आंसर लिखना शुरू कर देते हैं, नहीं, आपको क्वेश्चन भी लिखना है और उसका आंसर भी लिखना है, ठीक है ना।
ज्यादातर आपको प्रयास करना है कि क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप सीरीज में करें। सीरीज में मतलब क्या, लगातार, ठीक है ना, जैसे एक के बाद दो के बाद तीन के बाद चार के बाद पांच। यदि ऐसा नहीं होता है तब आप कहीं कहीं से क्वेश्चन का प्रयोग, क्वेश्चन बनाए। जैसे पहला बना लिए, फिर दूसरा बनाए, ठीक है, और फिर तीसरा बनाए, फिर चौथा बनाए। अक्सर बच्चे क्या करते हैं कि पहले पहला बना लेते हैं, फिर दूसरा को छोड़कर चौथा बना लेते हैं, फिर तीसरा बनाते हैं, फिर दूसरा बनाते हैं। तो जो कॉपी चेक करने वाला है वो खुद कंफ्यूज हो जाता है, उसको लगता है कि कहीं इधर जो है इधर उधर करके तो नहीं लिखा है, ठीक है। और यदि आप सीरीज में बनाते हैं तो लगता है कि बच्चा टैलेंटेड है। हाँ, इसलिए कोशिश करना है कि सीरीज में बनाना है। यदि नहीं हो पा रहा है तब आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यदि आप सीरीज में बनाएंगे तो आपका मार्क्स बेहतर होगा निश्चित रूप से, ठीक है। तो आप सबों को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। और ये जो इंस्ट्रक्शन आपको दिया गया है आपके लिए भले ही छोटा लग रहा होगा, लेकिन ये आज का इंस्ट्रक्शन आप सबों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको केयर करने की जरूरत है और इस पर ध्यान लगाने की जरूरत है। धन्यवाद। Best of luck for the exam.